हाँ तो नमस्कार जी, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ प्यारे बच्चे बहुत अच्छे होंगे। और आप सभी लोग <clears throat> का बहुत डिमांड आ रहा था कि गुरुजी इसका ऑब्जेक्टिव एंड Subjective कराया जाए, तो आज हम लोग करने वाले हैं वर्णिका के चैप्टर नंबर 4 <clears throat> जिसका नाम है प्यारे बच्चों नगर। क्या नाम है बताओ जल्दी से कमेंट बॉक्स में, नगर नाम है। और इसके हम लोग ऑब्जेक्टिव एंड Subjective को हम लोग देखने वाले हैं। आप लोगों ने पूरा कहानी पढ़ा था, आप लोगों ने देखा प्यारे बच्चों कि किस तरह से, अ, एक नगर की यहाँ कहानी है। एक बेटी, अ, जो पापती है, पाप पाती इनका पूरा नाम है, और इसकी अम्मा जो है वल्ली अम्माल, इसको, अ, इसके जो एक गांव का नाम था मुन्ना डिप पट्टी, वहां पर इसकी तबीयत खराब होती है और फिर वहां के डॉक्टर कहते हैं कि आप इन्हें अस्पताल लेकर जाओ। फिर ये मदुरै शहर लेकर के जाते हैं और मदुरै शहर में आ, मतलब एक बड़ा अस्पताल होता है जहां पर बड़े डॉक्टर के <laughs> कहने के बावजूद भी पाप पाती का इलाज नहीं हो पाता है और डॉक्टर इस बात का झांसा देते हैं कि बेड खाली नहीं है, ये कहकर इन्हें वापस कर देते हैं, जिसके बाद अनुमानतः पाप पाती की मृत्यु हो जाती है। एक ऐसी कहानी है प्यारे बच्चों <laughs> जिसको सुनने के बाद हर किसी के आंख में आंसू आ जाते हैं। अगर आपने उस कहानी को नहीं सुना है, अगर आपने नहीं अच्छे से पढ़ा है, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग इस वीडियो के नीचे एक लिंक दिया गया है बच्चों, उस पर क्लिक करके ज़रूर आप सभी लोग देख लेंगे, ठीक है। तो चलिए <laughs> अपने सभी दोस्तों में इस क्लास को शेयर कीजिए। क्लासेस रिकॉर्डेड क्लास है बच्चों, ठीक है ना। आ, जब भी मुझे बहुत ज़रूरी कोई काम रहता है तो मैं चाहता हूँ कि आपकी पढ़ाई पर, आ, मतलब कि, आ, जो है ना नुकसान ना पहुँचे, तो मैं क्लास को रिकॉर्ड कर देता हूँ। तो प्यारे बच्चों रिकॉर्ड क्लास है, लेकिन आपको 100% मजा आने वाला है जैसा पहले आता था, ठीक है। तो अपने सारे दोस्तों में जल्दी से आप सभी लोग शेयर कर दीजिए, जितने भी लोग जुड़े हैं फटाफट से सारे दोस्तों में आप लोग शेयर कर दीजिए। और क्लास को लाइक भी जरूर करना है, और जितने बच्चे क्लास में जुड़े हैं कम से कम उतने लाइक्स तो फटाफट होने चाहिए। और <clears throat> आपके जितने भी बेस्ट फ्रेंड हैं या कोई भी फ्रेंड है उसके पास शेयर जरूर कीजिए, ठीक है। आज का मोटिवेशन देखते हैं पहले बच्चों, मोटिवेशन आज का क्या है। मोटिवेशन है <clears throat> जीतना सभी चाहते हैं, मगर जीतता सिर्फ वो है जो अपना सब कुछ भुलाकर सिर्फ अपने मकसद को जीता है। तो प्यारे बच्चों आपको 100% अपने मकसद पर फोकस करना है। आपका जो सपना है, <clears throat> क्या सपना है बच्चों आपका, जो आपका ड्रीम है, आपका जो गोल है, ड्रीम 450 प्लस, इस पर आपको 100% फोकस करना है, तभी आप भी इनके तरह जीत सकते हैं और आप भी योद्धा बन सकते हैं। आपके मन में सवाल आता होगा कि गुरुजी इसका नोट्स कहाँ मिलेगा, कैसा इसका नोट्स है, ठीक है बच्चों, तो ध्यान से देखेंगे। सबसे पहली बात है, इसका नोट्स आपको ड्रीम 450 प्लस कोर्स में मिलेगा और मिल ही गया है बच्चों। जो लोग है ना, जिनको जिनको नहीं मिला है वो नए छात्र जुड़ जाएंगे। <clears throat> चार सौ निन्यानवे रुपये हमने इसकी फीस रखी है और बस इसी फीस में आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको हर चैप्टर का नोट्स मिलता है जैसे ही चैप्टर खत्म होता है, ठीक है। और बच्चों इसमें लाइव क्लासेस हैं, वीडियो क्लास है, डाउट क्लास है ना, पीडीएफ, सब कुछ आपको मिलता है। कुछ कुछ चीज़ें जो हम नहीं दे पा रहे हैं उसको भी हम बहुत जल्दी आपको देने का प्रयास करेंगे। इसका नोट्स कैसा है बच्चों, मन में सवाल आता है गुरुजी नोट्स कहाँ है, तो ये आपके सामने नोट्स खुल गया। देखिए ज़्यादा वाइट है ना की वजह से शायद नहीं दिख रहा है क्या आपको, सॉरी बच्चों नहीं दिख रहा है, कैमरा में ये ब्लर कर रहा होगा, ठीक है, ये हमारा नोट्स है पूरा का पूरा जो बन चुका है और मैं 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 आप लोगों को दे भी चुका हूँ, ठीक है। ज़्यादा रोशनी हो रहा है शायद नहीं दिख रहा होगा आपको, ठीक है। तो जैसे ही आप पे करते हैं तो आप बोलते हैं सर मुझे हिंदी वाला नोट्स चाहिए, तो जिस ग्रुप में आपको जोड़ा जाएगा उस ग्रुप में आपको नोट्स दे दिया जाएगा, आप टेंशन बिल्कुल ही मत लीजिए, ठीक है। आइए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग ऑब्जेक्टिव देखने वाले हैं और एक एक क्वेश्चन पहले बच्चों सही होना चाहिए। क्या आप तैयार हैं? एक बार यस और नो कीजिए कमेंट बॉक्स में, ठीक है। स्टार्ट करते हैं और हर एक क्वेश्चन को आप सही करेंगे। चलिए बच्चों, अगर आप पढ़े होंगे तो आपको पता है पाप पाती के हर हर चीज के बारे में। आइए फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आता है कि नगर कहानी के कहानीकार कौन है। पहला क्वेश्चन, नगर कहानी के कहानीकार कौन है? आप कहेंगे सर नगर कहानी के कहानीकार हैं कौन है बताओ? सुजाता। याद है आपको ना, सुजाता है, जिनके जन्म की अगर हम बात करें बच्चों तो बताना जन्म इनका हुआ था तीन मई 1935 को। तीन मई 1935 को सुजाता का जन्म हुआ था। आपको पता है <clears throat> इनका वास्तविक नाम एस रंगराजन है, जो चेन्नई के तमिलनाडु में इनका जन्म हुआ था। आप सभी को अच्छे से पता है। इनकी 25 से भी ज्यादा कृतियां प्रकाशित हैं बच्चों, ठीक है। चलिए <clears throat> क्वेश्चन नंबर दूसरा देखते हैं, फटाफट से आप लोग आंसर करेंगे कि नगर कहानी में मुख्य पात्र कौन है। हाँ सर, पात्र ना बोलो, पात्रा बोलो। नगर कहानी में मुख्य पात्रा कौन है, मेन कैरेक्टर क्या है? आप बोलोगे सर पाप पाती मेन कैरेक्टर है। इसकी उम्र की अगर हम बात करें बच्चों तो कमेंट बॉक्स में फटाफट से लिखना। <laughs> शायद आप लोगों ने क्लास को शेयर नहीं किया बच्चों, तो आप सभी लोग क्लास को शेयर वगैरह करते रहें, ठीक है, ताकि एकदम आनंद का भाव रहे, ठीक है। उम्र की अगर हम बात करते हैं तो पाप पाती की जो उम्र थी वो बारह वर्ष थी, है ना। उम्र कितनी थी? बारह वर्ष थी पाप पाती की। ये पूछा जाए ये किस रोग से ग्रसित थी, तो मेनिनजाइटिस। कौन सा? मेनिनजाइटिस रोग से <laughs> ग्रसित थी पाप पाती, ठीक है। आगे बढ़ते अगला आता है कि सुजाता का जन्म कब हुआ था। हर हर एक बच्चे को पता होगा। <laughs> गुरुजी अभी तो आपने बोला तीन मई 1935 को। क्वेश्चन नंबर चार है कि काल्डवेन के तुलनात्मक व्याकरण के अनुसार, व्याकरण के अनुसार पांड्य लोगों की दूसरी राजधानी कहाँ है? है ना, पांड्य लोगों की दूसरी राजधानी, एक राजधानी तो सबको पता है तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है, पर दूसरी राजधानी कहाँ है? तो आप कहेंगे सर दूसरी मदुरै, है ना, मदुरै को दूसरी राजधानी माना गया है। पांचवा नंबर क्वेश्चन आता है, ध्यान दीजिएगा कि अंग्रेजी भाषा में मदुरै को क्या कहा जाता है। यहाँ कंफ्यूजन होगा, देखना बहुत सारे बच्चे कंफ्यूजन करेंगे। अंग्रेजी भाषा में हम इन्हें क्या कहते हैं, तो आप बोलेंगे सर कल आप पढ़ाए थे, आपने बताया था कि अंग्रेजी भाषा में हम इसे हम इसे मदुरा बोलते हैं, मदुरा। और यूनानी भाषा में, यूनानी भाषा में हम इसे हम इसे मेदोरा बोलते हैं, मेदोरा, मेदोरा बोलते हैं, ठीक है ना। तो प्यारे बच्चों <clears throat> आंसर होगा हमारा मदुरा, ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला क्वेश्चन आता है कि यूनानी में हम इसे क्या बोलते हैं? यूनानी में हम इसे मेदोरा बोलते हैं, मेदोरा, मेदोरा कहते हैं, मेदोरा, ठीक है। <laughs> अगला क्वेश्चन आता है कि नेता लोगों के द्वारा किसके विरुद्ध जुलूस निकाला गया था? ये क्वेश्चन आपको अलग लगता होगा, सर ये कहाँ से पूछा गया है? इसी कहानी में बताया गया है कि जब जब पापाती को वल्ली अम्माल शहर लेके जा रही थी तो नेता लोग वहां पर किसके खिलाफ जुलूस निकाले थे, किसके विरुद्ध जुलूस निकाले थे? तो महंगाई के खिलाफ बच्चों, किसके? महंगाई के खिलाफ जुलूस निकाले थे। अगला आठवां आता है कि वल्ली अम्माल की लड़की का नाम क्या था? तो वल्ली अम्माल की लड़की का नाम आप सभी लोग फटाफट से बताएंगे। पापपाती सही है। अगला आता है पापपाती को क्या हुआ था? ऑप्शन ए बुखार या मेनिनजाइटिस, खांसी, आंख में दर्द या पेट में दर्द। तो प्यारे बच्चों पापपाती को क्या हुआ था? तेज बुखार यानी कि, है ना, ये हो गया था तेज बुखार यानी मेनिनजाइटिस। दसवां नंबर क्वेश्चन है पापपाती कितने साल की थी? तो आ, मैंने कई बार आपको बताया है कि पापपाती की जो उम्र थी वो मात्र प्यारे बच्चों बारह वर्ष की थी। ऑप्शन नंबर ए सही है। ठीक है, तो आप लोग बताना कि दस में से आपका कितना स्कोर हुआ। मुझे पूरा भरोसा है बच्चों कि दस में से आपने दस स्कोर किया होगा, है ना। <clears throat> वेरी गुड, बहुत बढ़िया। क्लास को लाइक वगैरह आप लोग करते रहें, सब लोग लाइक करते हैं एक साथ जल्दी जल्दी से। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा क्या आता है ग्यारह की मीनाक्षी मंदिर कहाँ है? मीनाक्षी मंदिर बच्चों कहाँ है? तमिलनाडु में, केरल में, केरल है ना, तमिलनाडु में। ऑप्शन नंबर ए सही है। वल्ली अम्माल को किस रूम, है ना, वल्ली अम्माल को रूम नंबर वाले कमरे में जाना था। वल्ली अम्माल को किस रूम नंबर वाले कमरे में जाना था? किस रूम नंबर वाले कमरे में? आपको बताएं कि वल्ली अम्माल को अड़तालीस, अड़तालीस वाले में जाना था। अगला आता है बच्चों की, है ना, स्टे, है ना, स्टेथोस्कोप से <clears throat> क्या मापा जाता है? <clears throat> ऑप्शन ए बच्चों, हवा की गति, मोटर की गति, हृदय की गति, वायुयान की गति। तो पहले बच्चों एक तो मैंने आपको बताया था, एक मशीन के बारे में मैंने बताया था जिससे हम लोग आंख को देखते थे, ना, मैंने बताया था कल। लेकिन यहाँ पर एक नया क्वेश्चन है, एक मशीन का नाम था, मैंने अपने पास लिख के रखा हूं बच्चों, मशीन का नाम था स्टेथोस्कोप या ऐसे कुछ नाम था बच्चों की मशीन का। हाँ, आप्थलम स्कोप, क्या नाम था? आप्थलम स्कोप। हाँ, तो ये जो आप्थलम स्कोप था, आप्थलम थ ल म, आप्थलम स्कोप जो मशीन था बच्चों, इससे हम लोग क्या मापते थे? इससे हम लोग आंख जांच करते थे, आंख या नेत्र की जांच करते थे, नेत्र की जांच करते थे। लेकिन स्टे है ना, क्या स्टेथोस्कोप पूछा गया है, इससे हम लोग हृदय की गति, ऑप्शन नंबर सी। अगला आता है इस कहानी में किस भयानक रोग से है ना का जिक्र है, किस रोग का जिक्र है? आप कहेंगे मेनिनजाइटिस रोग का है। अगला आता है, देखो आ गया ना, आप्थलम स्कोप है, आंख देखने की मशीन, कान, कंठ या मस्तिष्क। तो आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कि किस चीज को देखने की मशीन है। ठीक है, आगे आता है बच्चों कि लंबी कतार देखकर वल्ली अम्माल को किस पर गुस्सा आया था? लंबी कतार को देखकर वल्ली अम्माल को किसके ऊपर गुस्सा आया था? तो अपने मृत पति पर <laughs> बहुत गुस्सा आया था, अपने तो चले गए। एस रंगराजन किस लेखक का पूरा नाम है? एस रंगराजन किस लेखक का पूरा नाम है? तो प्यारे बच्चों सुजाता का पूरा नाम है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है वल्ली अम्माल किस गांव से आई थी? वल्ली अम्माल जो है वो किस गांव से आई थी बच्चों? उसके गांव का नाम क्या था?
क्या लिखा है? गुंडलुपेट हाँ नंज नंजनगुड <laughs> तो बच्चों मुन्ना डी पट्टी से आया था, ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला आता है पापपाती कहानी का पात्र कौन है? पापपाती कहानी का पात्र है मतलब किस कहानी का पात्र है? ढहते विश्वास का है लक्ष्मी, ढहते विश्वास का है लक्ष्मी। नगर है ना, पापपाती किसका? नगर का है। धरती कब तक घूमेगी हम आगे पढ़ेंगे, सीता है। और माँ कहानी का तो सबको पता है कि माँ कहानी का मंगू हो जाएगा, ठीक है। अगला आता है मेनिनजाइटिस का संबंध किससे है? तो तेज बुखार से है बच्चों, ऑप्शन ए सही है। अगला नगर कहानी किस भाषा से अनुदित है? तो आप सभी लोग पढ़े हैं कि नगर कहानी जो है वो तमिल भाषा से अनुदित है, तमिल, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला आता है ध्यान से, अगला क्वेश्चन नंबर क्या आता है? पापपाती बेहोश क्यों पड़ी थी? ऑप्शन दिया गया सिर में दर्द के कारण, तेज बुखार के कारण, क्या हुआ था? तो आप कहेंगे तेज बुखार के कारण। अगला बच्चों, I want that girl admitted now, किसने बोला था? ऐसा किसने कहा था? I want that girl admitted now, ऐसा किसने बोला था? छोटे डॉक्टर ने, बड़े डॉक्टर ने, प्रशिक्षुक ने? तो बड़े डॉक्टर ने कहा था। बड़े डॉक्टर कहाँ से पढ़ के आए थे? तो आप कहेंगे सर ब्रिटेन से, ब्रिटेन है ना, ब्रिटेन से पढ़ के बड़े डॉक्टर आए थे, इंग्लैंड से पढ़ के आए थे। अगला आता है पापपाती को उसकी माँ इलाज के लिए कौन से शहर ले गई थी? कौन से शहर <clears throat> इलाज के लिए ले गई थी? तो आपको पता है ना कहाँ ले गई थी, मदुरै शहर। चलिए बच्चों ये था आपके 24 क्वेश्चन इसमें चैप्टर वाइज। आप लोग जल्दी कमेंट करके बताओ कि 24 में से आपका स्कोर कितना रहा। मुझे पूरा भरोसा है आपके ऊपर कि आपने बहुत अच्छा स्कोर किया होगा, ठीक है, है ना बच्चों। चलिए आगे बढ़ जाएं, यस और नो। चलो सर आगे बढ़ते हैं। 24 हमारा क्वेश्चन था, इसमें बहुत अच्छा आप लोगों ने स्कोर किया होगा, लगभग सब लोग कमेंट कीजिएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन बैंक। अब आपसे एक सवाल है कि क्वेश्चन बैंक देखने से क्या फायदा है? आप बोलेंगे सर क्वेश्चन बैंक क्या होता है, ये बताता है कि इस चैप्टर से अभी तक में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। आइए बच्चों क्वेश्चन बैंक में लगा लीजिए अपना आंसर कि लेखक सुजाता का जन्म कब हुआ था। थोड़ा स्पीड रहेंगे हम लोग क्वेश्चन बैंक में। सुजाता का जन्म 1935 में हुआ था, ऑप्शन बी। नेक्स्ट आता है, ध्यान से देखना, पापपाती किस पर लेटी हुई थी? पापपाती को किस पर लेटाया गया था? 21 22 दोनों पूछा गया। पापपाती को स्ट्रेचर पर, ऑप्शन बी। अगला आता है तुलनात्मक व्याकरण किसकी रचना है? तो बच्चों तुलनात्मक व्याकरण जो है वो किसकी है ना, कार्लवेल की रचना है। कार्लवेल किसकी? कार्लवेल की रचना है तुलनात्मक व्याकरण। इसको याद कर लेना बच्चों, ये एमवीवीआई प्रश्न है, बहुत आजकल पूछे जा रहे हैं, है ना, है ना। कार्लवेल की तुलनात्मक व्याकरण, तो जो लेखक के नाम है वो है कार्लवेल। क्या अजीब अजीब नाम रहता है। अगला आता है पहले दिन पापपाती को क्या हुआ था, यानी सबसे पहले दिन पापपाती को बुखार आया था, ठीक है। अगला आता है एस रंगराजन किस लेखक का पूरा नाम है? एस रंगराजन सुजाता का वास्तविक नाम है। अगला मदुरै है ना, मदुरै को यूनानी लोग क्या कहते हैं? यूनानी लोग मदुरै को मेदुरा कहते हैं। <laughs> मेदुरा, ऑप्शन नंबर बी सही है। और अंग्रेज लोग इसे मदुरा कहते थे, मदुरा। अंग्रेज लोग क्या बोलते थे? कमेंट बॉक्स में लिखना। अंग्रेज लोग क्या बोलते थे? गुरुजी अंग्रेज लोग मदुरा बोलते थे, मदुरा, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा, पापपाती बेहोश क्यों पड़ी थी? सिर में दर्द के कारण, तेज बुखार के कारण, चोट लगने के कारण। तो बच्चों पापपाती पड़ी थी तेज बुखार के कारण। नेक्स्ट आता है पापपाती की उम्र क्या थी? सबको पता है ना, छोटा सा क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में छापते चलना। नेक्स्ट आता है बच्चों, एस रंगराजन का वास्तविक नाम क्या है? सुजाता, है ना। एस रंगराजन का वास्तविक नाम, एस रंगराजन किसका वास्तविक नाम है? ऐसा होना चाहिए, किसका वास्तविक नाम है? तो सुजाता का नाम है बच्चों। नेक्स्ट आता है I want that girl admitted now, ऐसा किसने बोला था? I want that girl admitted now, मैं चाहता हूं इस लड़की को अभी भर्ती किया जाए, ऐसा किसने बोला था? बड़े डॉक्टर ने। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला आता है बच्चों, नगर शीर्षक कहानी के लेखक कौन है? तो नगर में हमने आपको ट्रिक बताया था कि नगर में सुजाता नाम की लड़की तेल बेचती है, Sujata answer option number A सही है। अगला आता है पापपाती डॉट डॉट कहानी की पात्र है। पापपाती जो है वो किस कहानी की पात्र है बताइए? तो आप कहेंगे सर पापपाती नगर कहानी की पात्र है, ऑप्शन बी सही है। पापपाती को कौन सा रोग था, है ना, पापपाती को कौन सा रोग था? मेनिंजाइटिस रोग था। अगला, नगर कहानी किस भाषा से अनुदित है, यानी किस भाषा से ये अनुदित है? हम पढ़ तो हिंदी में रहे हैं, पर ये कहानी किसने बना है? तो प्यारे बच्चों सबको पता है तमिल भाषा से, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आता है वल्ली अम्माल को कहाँ से डॉक्टर ने, कहाँ के डॉक्टर ने पापपाती को लेकर मदुरई जाने को कहा था? कहाँ के डॉक्टर ने उसे मदुरई लेकर जाने को कहा था? तो आप कहेंगे सर गांव के डॉक्टर ने, है ना, गांव के डॉक्टर ने। अगला आता है कहानीकार सुजाता का असली नाम क्या है? एस रंगराजन, एस रंग रंगराजन बच्चों, एस रंगराजन सही है, है ना, एम रंगराजन नहीं, एस रंगराजन, देखना ध्यान से। अगला आता है पापपाती कहाँ लेटी थी? सबको पता है पापपाती कहाँ लेटी थी, स्ट्रेचर में लेटी थी। इतना क्वेश्चन अभी तक इस चैप्टर से पूछे गए हैं बच्चों, और कौन-कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं उस पर देखते हैं। पहले बताइए सत्रह में आपका क्या स्कोर रहा, ठीक है, हम उम्मीद करते हैं अच्छा रहा होगा। क्लास को सब लोग प्यारे बच्चों लाइक जरूर कर लेना, जितने भी प्यारे प्यारे बच्चे हैं सब लोग क्लास को लाइक कर लेना। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि और कौन-कौन से क्वेश्चन यहाँ बन सकते थे। जैसे बच्चों डॉक्टर ने सुबह कितने बजे बुलाया था, डॉक्टर ने सुबह कितने बजे बुलाया था? तो आप कहोगे सर साढ़े सात बजे बुलाया था। अगला बच्चों अगर आपसे पूछा जाए कि आ, इन्होंने आ, इन्होंने आ, मतलब कि किस रंग के रिक्शे में से लेकर वापस आई, किस रंग के रिक्शे में, तो आप बोलोगे पीले रंग के रिक्शे में। अगला क्वेश्चन आपसे ये होगा, पीले रंग के रिक्शे में, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये होगा कि बताओ भाई आ, कि जो है ना इसके लिए मन्नत कहाँ मांगा गया था, मन्नत, तो आप बोलोगे वेदीश्वरन मंदिर में, वेदीश्वरन मंदिर में इसके लिए मन्नत मांगा गया था, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन पूछा जाएगा बच्चों कि जो है पापपाती, हाँ मन्नत बच्चों है ना, इसके जो अन, अन, इनकी माँ जो है अनुमानतः, अनुमानतः जो है इसकी माँ का आय कितना लिखा गया था, इसकी माँ की आ, इसके जो माँ थी इसका आय कितना लिखा गया था, ठीक है। तो बच्चों लगभग नब्बे रुपए लगभग, है ना? नब्बे रुपए था ना? यस सर, यस यस, कहीं शायद इसके बारे में आप ही लोगों को बताए थे, ठीक है। तो सारा ऑब्जेक्टिव हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अब देखते हैं प्यारे बच्चों, इससे संबंधित Subjective क्वेश्चन, दो तीन Subjective क्वेश्चन है जो पूछे जाते हैं, आप उसको ध्यान से देखिएगा, ठीक है। देखोगे ज्यादा फोकस हमें किस पर करना चाहिए बताओ? हमें ज्यादा फोकस बच्चों <laughs> Subjective पर करना चाहिए, ठीक है। तो आइए हम लोग Subjective पर पूरा फोकस करते हैं और चीजों को देखने का प्रयास करते हैं, ठीक है। आ जाओ, पहला क्वेश्चन है बच्चों, ध्यान से देखना। फर्स्ट क्वेश्चन है कि लेखक ने कहानी का शीर्षक नगर क्यों रखा है, शीर्षक की सार्थकता पर स्पष्ट करें। लेखक ने कहानी का शीर्षक नगर क्यों रखा है? तो बच्चों नगर इसलिए रखा गया है क्योंकि नगर जो है, नगर कहने के लिए नगर होता है पर काम वहां नहीं होता अच्छे से। तो कहते हैं कि इस कहानी का शीर्षक नगर बिल्कुल सटीक है, क्योंकि जिस प्रकार नगर में पापपाती के इलाज के लिए उसकी मां को अस्पताल में परेशान किया जाता है, डॉक्टर उसे झूठ बोलकर सुबह आने के लिए कहता है, इस प्रकार यह साबित होता है कि नगर के अस्पताल में बिना घूस लिए कोई कार्य नहीं होता है, ठीक है। इसलिए प्यारे बच्चों यहाँ पर इसका नाम जो है नगर रखा गया है, क्योंकि नगर में, नगर के अस्पताल में बिना घूस लिए कोई काम नहीं होता है। अगर आपको लगता है कि सर हम इसको बना देंगे, हमसे हो पाएगा, तो एक बार कमेंट बॉक्स में यस लिख दीजिए कि सर हम अच्छे से इस क्वेश्चन को लिख सकते हैं, अगर हमारे एग्जाम में आ जाए तो सर एकदम मैं मतलब बहुत मजा आ जाएगा, ठीक है। लगता है आपको यस और नो? चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आता है कि पापपाती कौन थी और वह शहर क्यों लाई गई थी। अब पूछा गया है पापपाती कौन थी और वह शहर क्यों लाई गई थी। आपको पता है कि पापपाती कौन थी बच्चों? तो पापपाती वल्ली अम्माल की पुत्री थी। वह इलाज के लिए गांव से बड़े शहर मदुरई लाई गई थी, इलाज के लिए लाई गई थी, यह अभी आपको भी पता है अच्छे से, ठीक है। अगला आता है कि बड़े डॉक्टर ने अपने अधीनस्थ डॉक्टर से पापपाती को अस्पताल में भर्ती कर लेने के लिए क्यों कहा, विचार करें। आखिर डॉक्टर ने क्यों कहा कि पापपाती को भर्ती कर लीजिए? क्योंकि डॉक्टर समझ गए थे ये कोई छोटा मोटा रोग नहीं है, ये गंभीर समस्या है और पापपाती को मेनिनजाइटिस रोग है और इस रोग में अगर तुरंत इलाज नहीं कराया गया तो पापपाती मर भी सकती है। इसलिए डॉक्टर ने ऐसा बोला था कि पापपाती को भर्ती कीजिए, ठीक है। <laughs> तो बच्चों इसी को अपने शब्दों में लिखना है कि बड़े डॉक्टर ब्रिटिश मेडिकल से पढ़कर आए थे, वह हाल ही में मेनिनजाइटिस रोग की अच्छी अच्छी दवाइयां पढ़ी थी और उसने यह भी देखा था कि लड़की की हालत काफी गंभीर है, इसलिए लड़की को तुरंत एडमिट करने के लिए कहा था। सिंपल सी बात है, डॉक्टर समझ गए थे कि पापपाती की जो हालत है वो बहुत खराब है, यदि इसे भर्ती नहीं कराया गया तो फिर दिक्कत हो सकता है, ठीक है। इसीलिए इसलिए आप कह सकते हैं कि डॉक्टर ने ऐसा आदेश दिया था। तो प्यारे बच्चों क्या हम आगे बढ़ सकते हैं?
एक बार यस कर दीजिए। हाँ, अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि बड़े डॉक्टर ने अपने अधीनस्थ डॉक्टर से पापपाती को अस्पताल में भर्ती लेने के लिए क्यों कहा, तो कहना बच्चों यही कारण था क्योंकि डॉक्टर ये समझ चुके थे कि पापपाती की तबीयत बहुत खराब है, इसका इलाज कराना बहुत ज़रूरी है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, कहते हैं कि बड़े डॉक्टर के आदेश के बावजूद पापपाती अस्पताल में भर्ती क्यों नहीं हो पाती है? तो आपको पता है ना कि बड़े डॉक्टर के कहने के बावजूद भी जो वहाँ के और डॉक्टर सब थे वो जो थे मतलब उतने अच्छे नहीं थे, शायद वहाँ पर घूस लेकर के काम होता था, इसलिए उसको भर्ती कराया नहीं गया। गरीब समझ के साथ में कोई नहीं आया था, सोची माँ ही तो है, क्या इसको अस्पताल में भर्ती करना। तो कहते हैं बच्चों <laughs> बड़े डॉक्टर के आदेश के बावजूद पापाती अस्पताल में भर्ती क्यों नहीं हो पाती है? तो रीजन यही है कि बड़े डॉक्टर के आदेश के बावजूद भी पापपाती अस्पताल में भर्ती नहीं हो पाती है, क्योंकि बड़े डॉक्टर को छोड़कर वहां के अन्य कर्मचारी कार्यकुशल नहीं थे। वे बेड खाली नहीं है का झांसा देकर पापपाती को भर्ती नहीं करते हैं। शायद उस अस्पताल में पैसे लेने से जल्दी कार्य होता था, शायद क्या सही बात है, पैसे लेने से जल्दी काम होता था, इसलिए वहां पर पापपाती का इलाज <laughs> नहीं हो पाया बच्चों। ठीक है, लिख दोगे तो एक बार मुझे बता दो कमेंट बॉक्स में कि हाँ गुरुजी लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आराम का भाव है, है ना। चलो लास्ट देखते हैं शायद कि वल्ली अम्माल का चरित्र चित्रण कीजिए, यानी वल्ली अम्माल के बारे में लिखें, क्या लिखें उस औरत के बारे में, क्या लिखें उस औरत के बारे में जो अपनी बेटी की जान बचाने के लिए अकेले ही एक छोटे से गांव मुन्नाडी पट्टी से बड़े शहर जो कि तमिलनाडु में एक मदुरै शहर है वहां पहुंच गई और अपनी बेटी का जान बचाने के लिए अस्पताल में पूरा चक्कर लगाने के बाद अस्पताल से अपनी बेटी को वापस लेकर आ गई। उसी साहसी महिला के बारे में आपको लिखना है, तो मुझे लगता है आपकी कलम नहीं रुकने चाहिए इसके बारे में। तो कहते हैं बच्चों <clears throat> वल्ली अम्माल इस कहानी की मुख्य पात्रा पापपाती की अम्मा है, यानी माँ है, जिसके पति इस दुनिया में नहीं थे। वह बहुत ही साहसी थी क्योंकि वह अपनी बेटी को गांव से लेकर इलाज कराने के लिए अकेले ही बड़े शहर <clears throat> Madurai चले आती है। यहाँ के अस्पताल में अच्छी व्यवस्था न देखकर वापस अपनी बेटी को गांव लेकर चले जाती है, गांव लेकर चले जाती है। चलो बच्चों, हाँ, तो ये आपका चैप्टर समाप्त हुआ। हम उम्मीद करते हैं कि आप इस चैप्टर के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सब्जेक्टिव समझ गए होंगे। इससे पहले मैंने आपको कहानी भी समझाया था, वो भी आप समझ गए होंगे। और हाँ, थोड़ा क्लास वगैरह बच्चों अगर थोड़ा बहुत कभी बीच में डिस्टर्ब होता है तो इसके लिए <laughs> दें कुछ ना कुछ जरूरी काम करते हैं हम लोग। और हाँ, इसको पढ़ लिए अच्छे से ठीक है, लेकिन आपके पास इसका नोट्स होना बहुत ज़रूरी है। तो जो भी बच्चे हैं नोट्स नहीं लिए तो आपको हम नोट्स इसका हम दे चुके हैं, इसलिए हम ज़्यादा बार कह रहे हैं इसके बारे में। जो लोग नोट्स नहीं लिए तो नोट्स के लिए प्यारे बच्चों ऐप डाउनलोड कर लीजिए। एक छोटा सा ऐप है, नाम क्या है, Disha Online Classes. सभी बच्चे डाउनलोड कर लीजिए अभी जाकर के, Disha online classes app मारेंगे आ जाएगा, ठीक है। और हाँ, गुरु जी की जो फीस है, जो गुरु दक्षिणा है, जो फी है बच्चों, बहुत ज़्यादा नहीं रखते हम, चार सौ निन्यानवे रुपये में आपको ऑल सब्जेक्ट मिल जाता है, ठीक है। सारा नोट्स, जो क्लास आपका छूट गया वो वीडियो, आ, मतलब ऐप में आपको सब कुछ, टेस्ट वगैरह भी अब धीरे धीरे आ रहा है, सब कुछ आपको मिल जाएगा। तो आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। आप बोले सर कैसे ज्वाइन करें, तो ये नंबर है double seven double zero eight seven nine four five three पर आप क्या करेंगे, कॉल करेंगे और बताएंगे सर मुझे आपका कोर्स लेना है, सनी सर का कोर्स लेना है, बीस पाँच सौ अंठानवे। अपने मम्मी पापा भैया को बताइए कि सर का मुझे नोट्स लेना है। और हाँ, इतना बस चार सौ निन्यानवे रुपये दे करके ऐसा नहीं घर में बैठ जाइए, पढ़िए बच्चों, ताकि आपका जो सपना है ड्रीम फोर फिफ्टी प्लस भी आपको आना है, ठीक है। हाँ, तो मिलते हैं। अब लास्ट कहानी हमारा बच चुका है, है ना, हाँ दिखा दी है ना। अब लास्ट हमारा बचा है बच्चों, लास्ट जो हमारा आ, मतलब ये चैप्टर है इसका, आ, इसके बाद आ, क्या कहते हैं, लास्ट चैप्टर क्या है हमारा, धरती कब तक घूमेगी, सीता के बारे में, वो भी पढ़ेंगे, बहुत मजा आएगा इसमें, सारी दुख दर्द भरी कहानियां हैं। नोट्स हम एक बार पहले भी दिखा चुके हैं, एक बार फिर लास्ट में प्यारे बच्चों, कहाँ है Telegram, लास्ट में एक बार आप लोग को फिर से दिखा देते हैं। ये हमारा नोट्स है, भाई साहब पहले भी दिखा चुके थे, ये नोट्स है, यहाँ पढ़ लेंगे आप आराम से। कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, ये है बच्चों चौथा नंबर चैप्टर देख सकते हैं। नोट्स में सब कुछ प्रॉपर लिखा गया है कि नगर कहानी का लेखक या कथाकार सुजाता है, सुजाता का वास्तविक नाम एस रंगराजन है, ठीक है। उतना साफ नहीं दिख रहा होगा शायद आपको, पता नहीं, कैमरा व्हाइट के अनुसार हमारा सेट नहीं है, ठीक है। लव you बच्चों, मिलते हैं क्लास में। लिखना नीचे कमेंट बॉक्स में कैसा लगा आप सभी को ये क्लास, पढ़ करके आपको कैसा आनंद हुआ, जरूर लिखिएगा। धन्यवाद आप सभी का बच्चों, धन्यवाद।